सब्सक्राइब करें, चप्टर 30, गौसलोग, क्वेशन नर्बर 22, तो लार्ज कंडेक्टिंग प्लेट आर प्लेस पैलल तो इच अधर, और तो दोनों का सर्फेस चार्ड देसिटी सिग्मा है, और दोनों पे चार्ज एक्वल मेगनिक्टूड के है, पर अपोजिट साइन के है, अब हमें पुछाए कि लेफ्ट साइड में एलेक्टिक फिल्ड कितना होगा, मिडल में एलेक्टिक फिल्ड कितना होगा, और राइट साइड में एलेक्टिक फिल्ड कितना होगा, यह प्लेट अगर वन है, तो इस प्लेट का नाम अपन टू दे देते हैं, तो यहाँ अगर मैं left side में electric field देखू तो plate की वज़े से electric field का formula होता है electric field is equal to sigma upon 2 epsilon not यह अपने question number 18 में सिखा था कैसे निकालते electric field तो देखो इस plate की वज़े से electric field positive plate है तो electric field away from positive charge होगा केतना होगा sigma upon 2 epsilon not और इस negative plate की वज़े से electric field के दर होगा toward negative charge केतना होगा sigma upon 2 epsilon not यानि दोनों electric field एक दूसरे का opposite direction में है और magnitude में same है तो net electric field कितना हो जाएगा left side में? 0 होगा तो first का answer होगा left side में net electric field कितना होगा? 0 होगा अब middle में देखते हैं तो middle में देखो positive plate की वज़े से first plate की वज़े से electric field away from positive charge कितना होगा? सिगमा अपॉन टू एपसालोन नॉट और नेगेटिव प्लेट की वज़े से टूवर्ड प्लेट कितना होगा सिगमा अपॉन टू एपसालोन नॉट अब यह दोनों एलेक्टिक फिल्ड सेम डायरेक्शन में है तो टोटा एलेक्टिक फिल्ड दोनों को समिशन होगा वो कित स्राइड में एलेक्टिक प्लेट के वाज्वे भाजा से अवज पॉजटिटिव चार्झ सिग्मा पॉट टो Ты अ नेगेटिव की वाजए से टॉट निगेटिव कितना सिग्मा पॉट टो अपसालों नॉट ये भी electric field equal magnitude के एंड opposite direction में है तो net electric field कितना होगा 0 ये अपना c part का answer तो b part का answer होगा sigma upon epsilon naught a का 0 और c का भी 0